नमस्कार दोस्तों स्वागेता आपका हमारी यूटूब चैनल पर आज हम स्वाग के चावलों के बारे में बताएंगे कि वो किस पर का है हिर्देरों कोलिस्ट्रॉल और बड़े विरक्त चाप जैसे समस्यों की रामबान दवा है स्वाग चावल के पोस्टिक गुनों के चल बनाया है जिससे बच्चों को योगे पोशन मिले और उनका सर्वागिन विकास हूं दोस्तों समाचावल कोलिस्ट्रॉल को कम करने बेद मदद रूप से ताथा बड़े हुए रक्षा को स्चार रूप से करने में रामबान ओशदी से दुआ है समाचावल के गुनों का वर आदिवासी लोग बिना किसी दुआई के सिर्फ यह प्रयोग करके हिर्दे रोक का अपचार रोक्ताम था कोलिस्टर और बड़े रक्षा को निहंतरत करते हैं यह एक सरल सुलब निरा पद प्रयोग में है जो बेद आसान होने के साथ अक्सीर भी है तो आईए दोस्तों ज कटवाई लोकी, कद्दू, गाजर और अधा कप कटवा धनिया यह अन्य कोई पत्तिदर सबजीयां और दो कप चाच यह दियाब चाहिए तो इसमें अपनी पसंद के अनुसार हाई सबजीयां और अन्य सबजा मुफली, मटर वग्यारा भी डाल सकते हैं तो जो बनाने की वीदिया दोस्तों वो इस प्रका है कि समा चावल को एक या डेड़ कप पानी में एक से दो घंटे बिगवकर रखें उसके मद एक चमज घी, जीरा, हिंग, दो काली मिर्च वे एक छोटा दाल चेनी का टुड़ा कर तरका लगा कर उसमें कटिवी सबजे डाल दे और उपर लिए होने चाहिए, आप इसे बिना चार्च डाले भी बना सकते हैं, लेकिन मुल रूप से इसके बनाने का तरिका चार्च डाल कर ही है, अब जानते हैं दोस्तों इसके फाइदा के बारे में, यह हिर्दे रोग में एक बहुत कारगर दवा साबित होई है, और श्रीर के व पाराव यूरिक एसिड, आंतों के समस्यां, गुद्दाद्वार के रोग, मुत्र संस्थान के रोग, डाइबिटिज और मुठापे को भी कम करती है, तकान, कमजुवरी, अरूची, पीटो में भारी पन, अब साथ जैस समस्यां में भी लाब मिलता है, इसे निवे 40 दिन करने से हिर्दे समधित के लिए अश्चेर जनकर आप मिलता है, दोस्तों ये हैं समाचावल के फायदे, आगे भी हम आपके लिए ऐसी आईरवाय तक जानकर ये लेकर आते रहेंगे, इसके लिए हमारा चैनल सबस्क्राइब कीजिए, और साथ में लगे बेल आइकों को जर से पहले आपको मिल सके, आप अपने दोस्तों को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगरे वीडियो में ने टॉपिक के साथ, तब तक के लिए, नमस्कार